क्वेश्चन है a convex lens forms a real and inverted image of a needle at a distance of 50 centimetre from it. यहाँ पर बात हो रही है आपकी convex lens की, ठीक है। convex lens फॉर्म कर रहा है real inverted image of a needle at a distance of 50 centimetre. तो यहाँ पर हमें गिवन में हम लिखेंगे, सबसे पहले हमको दिया हुआ है आपका convex lens. अब convex lens के केस में हमें पता है कि जो इमेज real inverted बनती हैं वो राइट हैंड साइड फॉर्म होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो v की वैल्यू आएगी वो क्या आएगी आपकी, v will be equals to 50 centimetre जो दिया हुआ है उसको हम प्लस में लिखेंगे। Where is the needle placed in front of the convex lens. अब यहाँ पर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आपसे पूछी है तो यू आपको बताना है, ठीक है। If the image is equal to the size of the object, यदि इमेज का साइज इक्वल है ऑब्जेक्ट के, यानी जो आपका magnification है वो कितना आ रहा है यहाँ पर 1 आ रहा है। अच्छा, यहाँ पर 1 तो आ रहा है लेकिन real inverted इमेज है तो कैसा 1 होगा यहाँ पर, माइनस वन होगा, राइट। ये आपको दिया हुआ है। क्यों, क्यों ऐसा है? क्योंकि आपको एच डैश दिया है equal to height of the object के, ठीक है। यदि इमेज का साइज साइज ऑफ ऑब्जेक्ट के बराबर है तब आपको बताना है नीडल कहाँ पर प्लेस है। Also find the power of the lens, और आपको पावर भी निकालनी है लेंस की। तो देखो बच्चों, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। यहाँ पर क्या करना है तुमको कि जो आपको v दिया हुआ है और m दिया है, इससे हम u निकालेंगे। क्यों lens formula से क्यों नहीं निकल सकते u? क्योंकि बेटा lens formula में हमें चाहिए होता है one upon f equals one upon v minus one upon u. हमें यहाँ पर ना तो f दिया है ना तो u दिया है, तो हम इस फार्मूले को अभी यूज़ नहीं करेंगे। हम यहाँ पर m की वैल्यू से और v की वैल्यू से u निकालेंगे। तो हमें पता है कि magnification क्या होता है आपका, magnification होता है आपका m equals to v upon u, ठीक है। अब m क्या दिया हुआ है आपका माइनस वन, v कितना दिया है आपका 50, तो हमें u निकाल लेना है। तो minus u is is equal to हो गया आपका 50, यानी u is equal to हो गया आपका माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर। ये बहुत आसानी से आपका आ गया। और आपको पता भी है कि यदि इक्वल इमेज बन रही है तो यानी कि आपके दोनों ऑब्जेक्ट इमेज कहाँ पर है, ऑब्जेक्ट है आपका 2F1 पर और इमेज बन रही है आपकी 2F2 पर, यही पोजीशन होती है, ठीक है। जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर आप कहते हो 2F1 से रिप्रेजेंट करते हो लेंस के केस में, और उधर 2F2 पर लेंस के सामने दूसरी ओर आपकी इमेज फॉर्म होती है real inverted. तो यहाँ पर u की वैल्यू आ गई आपकी माइनस फिफ्टी। अब आपको निकालना है पावर ऑफ द लेंस. तो वही पावर निकालने के लिए आपको क्या चाहिए, एफ चाहिए, क्योंकि जो पावर का फार्मूला होता है वो क्या होता है, P is equal to one upon F. तो हमें एफ चाहिए। अब एफ चाहिए लेकिन अब हम एफ निकाल लेंगे, क्यों? क्योंकि हमें यू मिल गया है, वी हमें ऑलरेडी गिवन है। तो हम फार्मूले लिखेंगे one upon F equals one upon V minus one upon U. One upon V कितना है आपका, वन अपॉन फिफ्टी, ठीक है, minus one upon minus fifty. तो कितना हो गया यहाँ पर एलसीएम आपने क्या ले लिया, फिफ्टी ले लिया। अब एलसीएम फिफ्टी आ गया आपका, फिफ्टी वन सा फिफ्टी वन, और ये भी देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो यहाँ भी वन जो आएगा वो प्लस में आएगा। तो कुल मिला के क्या हो गया आपका टू अपॉन फिफ्टी। तो जो एफ की वैल्यू आ रही है आपकी वो आ जाती है एफ इज इक्वल टू क्या आ गई फिफ्टी अपॉन टू, और आप लिखोगे F is equal to twenty five centimetre. ये भी आपका प्लस में है, क्यों प्लस में है? क्योंकि फोकल लेंथ यहाँ पर हम प्लस में रिप्रेजेंट करते हैं convex lens के केस में, ठीक है। अब यहाँ पर पावर निकालनी है। पावर निकालने के लिए आप क्या करोगे, P is equal to one upon F, लेकिन जो हमें फोकल लेंथ है यहाँ पर मीटर में लेनी होती है, तो हम लिखेंगे P is equal to one upon twenty five, इसको मीटर में कन्वर्ट करने के लिए ऊपर हंड्रेड लिख देंगे। तो ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा, और ये प्लस में वैल्यूज़ आ रही हैं इसलिए पावर कितनी होगी प्लस फोर, जो डायोप्टर जो कि हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्यों? क्योंकि convex lens जब यूज़ होता है तो पावर आपकी प्लस में आती है। तो इस तरह से बहुत ही आसानी से आप क्वेश्चंस को कर सकते हो। यदि मैंने कहा इक्वल साइज इमेज है तो हमें पता है कि सेंटर ऑफ कर्वेचर पर यानी 2F1 पर ऑब्जेक्ट है और 2F2 पर आपकी इमेज बन रही है, इक्वल साइज की उसी केस में बनती है और real इन्वर्टेड बनती है। तो बहुत आसानी से आप करोगे क्वेश्चन। Thank you.